हेलो फ्रेंड मैं उनायश और आप दिखरें SPDEC PRO आज की स्वीडियो में मैं आपको बताने होलो कि किस तरह आप Windows 7 को आपके Android mobile पर रन कर सकते उसे यूज कर सकते Android पर तो चले बाकी प्रोसेस में आपको mobile स्क्रीन पर दिखाता हो सब्सक्राइब करें SPDEC PRO चैनल को और साथ में बेल आइकोन पर क्लिक करके इसे आल पर सेट करें नए वीडियो की सबसे पहले आपको मिल सेके आपको लिंबो लॉंचर जो ओ इंस्टॉल करना होगा तो सबसे पहले आप जो ओ लिंबो लॉंचर इंस्टॉल कर लीजे मैंने आपर इंस्टॉल किया तो मैं इसे उपन करता हूँ उपन करने के बाद यह आप लोड मशिन के नन देख सकते इस पर आपको क्लिक करना होगा और यह आपर न्यू मशिन क्रेट करनी होगी तो मैं सिंपली आपर विंडोस 7 नाम देता हूं और यह पर क्रेट कर देता हूं उसके बाद आर्किटेक्चर जो है और आपको आपको यह पर टीक लगाना है और यह नन पर क्लिक करके आपको यह पर ओपन करने के बाद आपको यह पर देख सकते हैं यह जो फाइल है मेरे विंडोस 7 की W waiting 7.Qc2W2 यह फाइल के लिंग-mane आपको description में दिया है और साथ में Limbo Launcher का भी ह maturity आपको description में दिया है वहांसे जाकर आप यह दो पायल डाउनलोड कर लिजे तो जो पाइल किये उसे हमें आप पर select करना है और उसके बाद इसे open करना है उसके बाद जो विजेग्राफिक है वो standard पर set करना है network में जो network card है इसे हमें RTL 8139 select करना है उसके बाद या पर जो boot setting है boot setting में boot from device में changes करना है और इसे hardics पर set करना है उसके बाद यूजर इंटरफेस है यूजर इंटरफेस जो हमारा हो vnc या पर default रहेगा तो उसे हमें change करके SDL करना है orientation आप आपका मज़िस से रख सकते है आटो भी रख सकते है या landscape भी रख सकते हैं तो मैं या landscape select करता हो full screen का option है उसे टिक करता हो और हाइफ priority का जो option है उस पर भी टिक करता हो तो हमारे setting हो चुकी है इसके बाद जो हमें या पर play बटन दिखाए दे रहा है इस पर हमें क्लिक करना है तो हमारी windows जो हो बूट होना start हो जाएगी तो आप देख सकते हैं मेरे जो windows 7 हो बूट होना start हो चुकी है आप आप लोगो देख सकते हैं हमारा loading screen लोगो आ चुका है तो यह लोगो कुछ विश्टा ओएस की तरह दिख रहा है मरे जो ओएस ओव विंडोस 7 है विंडोस 7 का यह जो यह लाइट वर्जन है इसलिए थोड़ा अलग दिखाए दे रहा है और आपको एक बार पूरा विंडोस स्टाट होने के बाद आपको जो लुक मिलेगा वह आप देख सकते हैं कंप्लेटली विंडोस 7 है यह आप थोड़ा अलग दिख रहा है यहाप आप देख सकते हैं यूजर आ चुका है हमारा जो माउस का करसर है और वर्क नहीं कर रहा है तो अगर आपका भी करसर करता है तो मैं यूजर पर क्लिक करता हूं करता अपको थोड़ा सा वेट करना होगा यह पूरा प्रोसेस होने लिए आपको एक से दो मिनिट का टाइम लेगा यह पर आप देख सकते हैं हमारा यूजर जो ओ लोग इन हो चुका है आप यूजर नेम होगरा जो भी है आप च पसंद आओगा अगर आपको वीडियो पसंद आओ तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जोरूर करें और अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को जोरूर सब्सक्राइब करें थांक्स पर ओजिंग